दिया गया टेबल निक्की द्वारा रिसाइकल किए गए सामान को दिखाता है। तो हमें एक टेबल दे रखा है जो हमें बता रहा है कि निक्की ने क्या-क्या सामान रिसाइकल किए हैं और उसने इन सामानों का कुल कितना किलोग्राम रिसाइकल किया है। हमें पता लगाना है निक्की ने कितने किलोग्राम पेपर और एल्यूमिनियम रिसाइकल किया है। तो इसके लिए अगर हम अपने इस टेबल में देखें तो हम देख सकते हैं कि निक्की ने कुल 134 किलोग्राम एल्यूमिनियम रिसाइकल किया है और उसने 277 किलोग्राम कुल पेपर रिसाइकल किया है। तो अगर हम इन दोनों संख्याओं को आपस में जोड़ दें तो हम पता लगा पाएंगे कि उसने कुल कितने किलोग्राम पेपर और एल्यूमिनियम रिसाइकल किया। तो चलिए 277 और 134 को आपस में जोड़कर पता लगाते हैं कि ये कितना होना चाहिए। और मैं चाहती हूं कि आप इस वीडियो को यहाँ पर रोकें और इसे खुद से करने की कोशिश करें। तो हमने पिछले कई सारे वीडियोस में ऐसे जोड़ को करने की बात करी है और हम जानते हैं कि इसे करने के कई सारे तरीके हैं। एक तरीका है कि हम 134 को तोड़ लें और फिर इसे 277 में जोड़ लें। अब ये चीज़ आप अपने मन में भी कर सकते हैं, लेकिन बस चीज़ों को साफ-साफ दिखाने के लिए मैं यहाँ पर एक संख्या रेखा बना लेती हूँ। हालांकि इसकी हमें ज़रूरत नहीं थी, लेकिन एक संख्या रेखा से हमें साफ-साफ दिख जाएगा कि आखिर इस जोड़ में चल क्या रहा है। तो अगर हम 277 से शुरुआत करते हैं, ये है हमारा 277, यहाँ से शुरू करके हमें इसमें जोड़ना है 134। तो 134 जोड़ने के लिए मैं पहले 277 में जोड़ दूंगी 100। तो यहाँ पर अगर मैं 100 जोड़ देती हूँ तो हम पहुंच जाएंगे 377 पे। अगर हम 100 जोड़ते हैं 200 में तो हमें 300 मिलता है और ये 77 हमारा बचा हुआ है, तो यानी कि हम पहुंच गए 377 पे। और अब 377 में मैं जोड़ दूंगी, अब यहां से मैं जोड़ दूंगी इस 30 को, ये जो हमारा दहाई वाले स्थान पर है। तो अगर हम 30 जोड़ दें 377 में तो हम कहां पहुंचेंगे? तो अगर हमारे पास 370 होता तो 370 में 30 जोड़ने पे हम पहुंच जाते 400 पे, लेकिन हमारे पास 7 और है यहाँ पे, तो 400 में 7 अगर हम जोड़ते हैं तो हम पहुंच जाएंगे 407 पे, यानी कि 377 में 30 जोड़कर हम पहुंच गए 407 पे। और फिर हमारे पास बचा हुआ है ये 4, तो अगर हम 407 में 4 और जोड़ देते हैं तो हम कहाँ पहुंचेंगे? तो 407 में 3 जोड़कर हो जाता है 410 और एक और जोड़ने पे हमें मिल जाता है 411। यानी कि हम देख सकते हैं कि 277 में अगर हम 134 जोड़ दें तो हमें मिलता है 411। तो हम कह सकते हैं कि निक्की ने कुल 411 किलोग्राम पेपर और एल्यूमिनियम मिलाकर रिसाइकल किया।